यहीं यूट्यूब पर काफ़ी सारे ऐसे चतुर बैठे हुए हैं जो सीना चौड़ा करके बोलते हैं कि कंपेटिटर की स्ट्रैटेजी देखकर कॉपी कर लो। अगर बंदे को नकल ही करनी है तो तू हथौड़ा का एसईओ एक्सपर्ट बना घूम रहा है बावरे।
समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
गूगल my business के बारे में बात किए हुए मुझे इतना ज़्यादा टाइम हो गया है कि अब तो लगता है कि जीएमबी आइकन में जो दुकान बनी हुई है उसमें मकड़ी के जाले लग गए होंगे। आप में से जितने लोगों ने अभी हाल ही में इस चैनल को देखा है, ज्वाइन किया है, उन्हें शायद पता ना हो, लेकिन हमने गूगल my business के ऊपर करीब 40 से ज़्यादा वीडियोज़ किए हुए हैं। लिस्टिंग का verification, suspension, website, SEO strategies वगैरह वगैरह हर टॉपिक को हमने कवर किया हुआ है डिटेल में। लेकिन स्ट्रैटेजीज़ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि वो टाइम के साथ बासी हो जाती हैं। यहीं यूट्यूब पर काफ़ी सारे ऐसे चतुर बैठे हुए हैं जो सीना चौड़ा करके बोलते हैं कि कंपेटिटर की स्ट्रैटेजी देखकर कॉपी कर लो। अगर बंदे को नकल ही करनी है तो तू हथौड़ा का एसईओ एक्सपर्ट बना घूम रहा है बावरे। बट अगर देखा जाए तो इन लोगों की दिक्कत यह है कि कभी वर्क एक्सपीरियंस ज़ीरो का पड़ोसी भी नहीं हुआ तो स्ट्रैटेजीज बनाने का मौका नहीं मिलता है। वैसे अगर आपने हमारे जीएमबी के पिछले वीडियोज़ को ध्यान से देखा है तो आप बेसिक्स ऑलरेडी जानते हैं, उन्हें मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक लिमिट के बाद बेसिक्स से काम नहीं चलता है। सारे ऑप्शंस आपने सेट कर लिए, कंपेटिटर्स की फेक लिस्टिंग हटवा दी, रिव्यू बढ़वा लिए, रेटिंग 4.9 से ज़्यादा है, बट आगे क्या? आगे है टोटल डोमिनेंस। आज जिन 10 स्टेप्स पर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं उन्हें लेकर न सिर्फ आप लोकल एरिया में अपनी लिस्टिंग को टॉप रैंक पर बरकरार रख सकते हैं, बल्कि अपने बिजनेस की ओवरऑल प्रेजेंस को बढ़ा सकते हैं। लिस्टिंग्स और ऑनलाइन प्रेजेंस से लीड्स का क्लाइंट या customer में कन्वर्जन है उसके रेशियो को बढ़ा सकते हैं, एक्चुअली में इनकम बढ़ा सकते हैं। आखिर local seo की यही तो खूबी है कि जब ये चलता है तो आपको या आपके customer को अपने हाथ में पैसा आता हुआ दिखाई देता है। सो आज हम देखते हैं वो दस ज़रूरी चीज़ें जो आप अपनी गूगल my business listing और वेबसाइट में इंप्लीमेंट करके अपने कंपेटिटर से आगे निकल सकते हैं। नंबर एक है long review from real customers. अपने रियल कस्टमर्स को डिटेल्ड रिव्यू लिखने के लिए इनकरेज करिए। जब 200 से ज़्यादा वर्ड्स वाले और एक दो फोटोज़ के साथ जो रिव्यूज़ आपके बिजनेस को मिलेंगे तो आपके बिजनेस की रेपुटेशन को तीन चांद लग जाएंगे, क्योंकि चौथा चांद कौन है? आप खुद। नाउ जब मैं रियल कस्टमर्स के बारे में बात कर रहा हूँ तो मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि ये एथिकल है and all that and honesty is best policy, वो है, बट यहाँ पर रीज़न है कीवर्ड्स और बर्ट। जब कोई रियल customer आपके बिजनेस को रिव्यू देने के लिए 200 वर्ड्स लिखेगा तो उन सर्विसेज या प्रोडक्ट्स को ही बताएगा जो उसने आपसे परचेज़ की हैं, और उन अनप्रोफेशनल वर्ड्स में जब उन्हें एक्सप्लेन करेगा तो वो गूगल को ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड्स को आपकी लिस्टिंग के साथ एसोसिएट करने के लिए फोर्स करती हैं। गूगल में बिजनेस लिस्टिंग में रिव्यू स्निपेट्स होते हैं जो किसी कीवर्ड के सर्च होने पर आपकी लिस्टिंग को ना सिर्फ मैप पैक में दिखाते हैं बल्कि ये भी शो करते हैं कि किस बिजनेस के रिव्यूज़ में ये कीवर्ड्स यूज़ किए गए हैं। सो रियल कस्टमर्स के फ़ोटो के साथ डिटेल्ड रिव्यू डालने के लिए इंकरेज करिए आप उन्हें, इस पर थोड़ा एफर्ट डालिए, आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे।
नंबर दो, इन action photo. सिर्फ अपने ऑफिस, शॉप या स्टोर की फ़ोटोज़ मत डालिए, बल्कि एक्टिव फ़ोटोज़ डालिए। अपने स्टाफ की काम करते हुए पिक्चर्स, आपके अपने क्लाइंट्स के साथ इंटरेक्ट करते हुए पिक्चर्स, क्लाइंट्स की परमिशन के साथ ऑब्वियसली, स्टाफ की क्लाइंट्स के साथ picture and so on. For example, अगर आपका एक रेस्टोरेंट है तो सिर्फ किचन इक्विपमेंट्स की फ़ोटोज़ मत डालिए, किचन की फ़ोटोज़ मत डालिए, बल्कि स्टाफ की खाना बनाते हुए फ़ोटो डालिए या वेटर की खाना सर्व करते हुए फ़ोटो डालिए। इन एक्शन फोटोज़ आपकी लिस्टिंग देख रहे व्यूअर्स को आपके बिजनेस के एक्टिव होने का मैसेज देती हैं, एक कॉन्फिडेंस आता है व्यूअर के मन में। सो सिर्फ बोरिंग फोटोज़ मत डालिए, action photos लीजिए और ओरिजिनल क्वालिटी में अपलोड करिए। नंबर तीन, website content. Google my business अगर कार है तो आपकी वेबसाइट उसका इंजन है और इस इंजन का पेट्रोल है आपकी वेबसाइट का कंटेंट। लेकिन इस कंटेंट में आखिर क्या हो? अधिकतर लोकल बिजनेस वेबसाइट्स जो मैं देखता हूँ उनमें वीकनेस होती है कंटेंट की। या तो होम पेज को स्लाइडर से भर के रखते हैं या फिर एवरेज जेनेरिक कंटेंट होता है। बेस्ट फलाना ढिमाका provider in this and that city. And honestly कहूँ तो आप अपने आप से जब खुद को किसी भी चीज़ में बेस्ट बताते हैं तो आप किसी को इंप्रेस नहीं कर रहे हैं। इस तरह के एवरेज कंटेंट की जगह अपनी वेबसाइट पर अपने बिजनेस की यूएसपी लिखिए। यूएसपी यानी कि उसका यूनिक सेलिंग पॉइंट। आखिर आपके बिजनेस में ऐसा क्या है जो आपके बिजनेस को दूसरे बिजनेस से अलग बनाता है? बेटर नहीं, अलग। हमेशा बेस्ट या चीपेस्ट होने का प्रॉमिस मत करिए, बल्कि वेबसाइट विजिटर को अपने बिजनेस के बारे में एक्सप्लेन करिए और जो भी आप यूएसपीज अपने बिजनेस को एक्सप्लेन करने के लिए यूज़ करेंगे वो सिर्फ गूगल को ना सिर्फ आपके बिजनेस को बेटर तरीके से समझने में हेल्प करता है, बल्कि नॉर्मल ह्यूमन विजिटर्स को भी आपकी वेबसाइट को याद रखने में हेल्प करता है और आपके बिजनेस को ज़्यादा विजिटर्स मिलते हैं, ज़्यादा कन्वर्जन मिलता है। फोर जी प्लस और ब्रॉडबैंड के इस दौर में जहां लोग हर रोज़ एक ही टाइप की सैकड़ों वेबसाइट देखते हैं, वैसे में अगर आपकी वेबसाइट और बिजनेस लोगों के दिमाग में रह जाता है तो आपका आधा काम वहीं पूरा हो जाता है। नंबर चार है Strong CTA. अगर वेबसाइट इंजन है तो वेबसाइट का कंटेंट पेट्रोल है और CTA है उसका स्टीयरिंग व्हील। CTA का मतलब होता है call to action. Call to action क्या होता है? पेटीएम के ऐड देखे होंगे आपने, हर ऐड के लास्ट में क्या आता है? पेटीएम करो। वो है कॉल टू एक्शन। व्यूअर को नहीं पता कि उसे ऐड देखने के बाद क्या करना है। आपने महंगा ऐड बनवा लिया, टीवी पर रेडियो पर चलवा दिया, व्यूअर ने देख भी लिया, लेकिन वो करे क्या, ये जिम्मेदारी है कंपनी की। इसीलिए कंपनी ऐड के बाद में बता रही है कि पेटीएम करो, बैठे मत रहो, पेटीएम करो। इससे भी सिंपल एग्जाम्पल चाहिए, घर में गेस्ट आते हैं तो चाय बिस्किट बढ़िया आप रख देते हैं और गेस्ट फिर भी सोच में पड़ा रहता है, संकोच कर रहा होता है कि क्या करें, तो आप बोलते हैं कि खाइए, चाय लीजिए, बिस्किट उठाइए। अगर बिन बुलाए मेहमान है तो आप कह देते हैं कि ले उठा चबा। बट जो भी आप बोलेंगे वही होगा कॉल टू एक्शन। सिंपली आपको अपनी वेबसाइट के कंटेंट में एक स्ट्रॉन्ग कॉल टू एक्शन डालना है। आपको क्लियर वर्ड्स में, हेडलाइन में या विजिबली अट्रैक्टिव बटन में बताना है कि आखिर वो वेबसाइट पर आने के बाद क्या करे। कोई बटन क्लिक करके आपको कॉन्टैक्ट करे, कोई फॉर्म भर के बुक करे, परचेज करे, स्टोर विजिट करे, जो भी आप एक्शन चाहते हैं यूजर से लेना उसे क्लियर वर्ड्स में बताइए। नंबर पाँच, Clear Steps. आपको अपनी वेबसाइट में चाहे होम पेज पर या किसी और पेज में एक छोटा सा सेक्शन इस बारे में रखना चाहिए कि आपकी सर्विसेज या प्रोडक्ट्स कैसे परचेज़ की जा सकती हैं। आपकी नज़र में आपका बिजनेस बहुत आसान हो सकता है, लेकिन किसी customer को, किसी व्यूअर को हो सकता है कि ना पता हो कि उसे क्या करना है। इमेजिन करिए कि आपका एक सैलून है, आपकी एसईओ टीम मेहनत करके आपकी वेबसाइट को फर्स्ट पेज की फर्स्ट पोजीशन पर लाती है और कोई पर्सन आपकी वेबसाइट के लिंक पर क्लिक करके उसे विजिट करता है, लेकिन अब मे बी वो आपके फ़ोन नंबर को नोट करके उस पर क्लिक करके कॉल करे, आपके सैलून को विजिट करे, या मे बी वो सोचता रह जाए कि पता नहीं ये कितना कॉस्टली सैलून होगा, क्या टाइमिंग होगी, जाऊं या ना जाऊं। इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं एक छः सात लाइन के सेक्शन बनाकर कि अगर कोई आपकी वेबसाइट या आपके सैलून की सर्विसेज लेना चाहता है तो फला बटन पर क्लिक करके अपॉइंटमेंट बुक करे। जो भी टाइम या डेट सेलेक्ट करेंगे उससे पहले आपके सैलून की तरफ से उन्हें कंफर्मेशन कॉल आ जाएगा, उन्हें अपने टाइम से दस पंद्रह मिनट पहले पहुंचना चाहिए एंड सो ऑन। ये स्टेप्स लिखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन यूज़र के लिए आसानी होती है, यूज़र एक्सपीरियंस बढ़ जाता है और गूगल आपकी वेबसाइट को ज़्यादा प्रेफरेंस देता है, आपकी लिस्टिंग को बेटर रैंक देता है। नंबर छः, Clear map. ये पॉइंट कंफ्यूजिंग है। हम गूगल my business की बात कर रहे हैं जो गूगल मैप का पार्ट है, और हर कोई गूगल मैप पर तो ऑलरेडी एड्रेस ढूंढ सकता है, तो फिर और कौन से मैप देने की बात मैं कर रहा हूँ। वेल, गूगल मैप अच्छा है, लेकिन फिर भी क्या आप गूगल मैप के दिए हुए स्टेप्स को जस्ट पढ़ के कोई रास्ता पहचान सकते हैं? काफ़ी बार हम अपने ऑफिस या घर के बगल वाली रोड का ऑफिशियल नाम नहीं जानते हैं। आप जिस रोड को अपने घर के आसपास की बस स्टैंड की रोड ज़िंदगी भर बोलते रह जाते हैं, उसका ऑफिशियल नाम किसी पॉलिटिशियन के नाम पर होता है और आप पहचान भी नहीं सकते हैं। तो गूगल मैप को अपनी वेबसाइट पर बड़े शौक से एम्बेड करिए, लेकिन साथ ही में वेबसाइट पर पाँच छः स्टेप्स में आसपास के किसी बड़े जाने पहचाने लैंडमार्क से आपके बिजनेस तक पहुँचने का जो रास्ता है वो नॉर्मल लोकल स्टाइल में बता दीजिए, लोकल लैंग्वेज में बता दीजिए। पॉइंट पाँच की तरह ये यूज़र के लिए अच्छा होगा, गूगल बाबा खुश होंगे। नंबर सात, good internal linking. Internal links किसी भी वेबसाइट के लिए ज़रूरी होती हैं, बहुत ज़रूरी होती हैं, लेकिन लोकल वेबसाइट्स के लिए ये इंटरनल लिंक्स और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं बिकॉज वो सर्च इंजन्स को आपका कंटेंट एक्सप्लोर करने में हेल्प करती हैं और साथ ही में उसका कॉन्टैक्ट समझने में भी हेल्प करती हैं। I know that आप साइट मैप भी बढ़िया बनाकर सर्च कंसोल में जोड़ चुके हैं, लेकिन साइट मैप्स कॉन्टेक्स्ट को प्रोवाइड नहीं करते हैं। चाहे आप अपने होम पेज को अपनी लिस्टिंग के साथ कनेक्ट करें या किसी इंटरनल पेज को, लेकिन आप अपनी वेबसाइट के इंटरनल स्ट्रक्चर और इंटरनल लिंकिंग पर फोकस करिए। इंटरनल लिंकिंग के ऊपर हमने एक ये वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक अभी आपको ऊपर टंगा हुआ दिखाई देगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी पड़ा हुआ मिल जाएगा। Number eight, give proof. अपने काम का प्रूफ दीजिए अपनी वेबसाइट पर भी और अपनी गूगल my business listing पर भी। अगर आप कोई सर्विस ऑफर करते हैं तो अपनी वेबसाइट पर लिस्ट शेयर कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर आपने सर्विसेज प्रोवाइड की हैं लोकल एरिया में। अगर आप प्रोडक्ट बेचते हैं तो आप लिस्ट कर सकते हैं अपने क्लाइंट्स के नाम, उनकी डिटेल्स, फोटोज़, एंड अगर आप B to B service provide कर रहे हैं तो उन बिजनेसेस की लिस्ट दे सकते हैं, उनके लिंक्स डायरेक्टली प्रोवाइड कर सकते हैं। इस तरह के प्रूफ से आप ऑडियंस और गूगल दोनों को इंप्रेस करते हैं। नंबर नौ, Focus on other platforms too. I know आपको सारा business Google my business listing से मिलता है, बिंग से कोई customer नहीं आता है, लेकिन गूगल तो बिंग को इंपॉर्टेंस देता है ना। गूगल बाकी मैप प्लेटफॉर्म्स को भी साइटेशन सोर्स के तौर पर काउंट करता है, इसलिए आपको बिंग पर भी अपनी लिस्टिंग को क्लेम करना है, मैप माई इंडिया पर भी अपने बिजनेस को लिस्ट करना है, जस्ट डायल पर जो आपकी लिस्टिंग है उसको ऑप्टिमाइज करना है। बेसिकली कोई भी मैप प्लेटफॉर्म मत छोड़िए, customer मिले या ना मिले, लेकिन साइटेशन तो मिलेगी। Number 10, get a good agency. अगर आप अपने बिजनेस के बारे में रियली सीरियस हैं, उसे प्रोफेशनली ग्रो करना चाहते हैं, तो अच्छी local seo agency हायर करिए। ज़रा सोचिए कि अगर आपके दांत में प्रॉब्लम होती है तो क्या आप डेंटिस्ट का कोर्स करते हैं? जब आपको गाड़ी की सर्विस करानी होती है तो क्या आप सर्विस सेंटर जाते हैं या इंजन ऑयल लेकर खुद ही जुट जाते हैं? <laughs> एसईओ या local seo की नॉलेज होना ज़रूरी है ताकि आप अच्छी एजेंसी को हायर कर सकें, लेकिन अगर आप हमेशा खुद से हर चीज़ करने की कोशिश करेंगे तो रिजल्ट उतने अच्छे नहीं होंगे जितने हो सकते हैं। एक डेडिकेटेड एसईओ एजेंसी आपके बिजनेस की ज़रूरत के हिसाब से प्लान बना सकती है और आपके बिजनेस को कंटिन्यूसली ग्रो कर सकती है। local seo एजेंसी को खर्चे की तरह नहीं बल्कि इन्वेस्टमेंट की तरह देखिए। जो भी अमाउंट आप एक एसईओ एजेंसी को हायर करने पर खर्च करते हैं उतना ही ज़्यादा आपके बिजनेस को क्लाइंट्स मिलते हैं, आपके बिजनेस की इमेज प्रोफेशनल होती है, आप अपने खाली टाइम में अपने बिजनेस की मार्केटिंग की चिंता नहीं करते रह जाते हैं। आखिर बिजनेस करके पैसा कमाने का क्या फ़ायदा अगर आप अपने खाली टाइम में फैमिली के साथ सुकून से टाइम ना बिताएं, बल्कि गूगल मैप पर कंपेटिटर्स की लिस्टिंग को चेक करते रह जाएं। तो आई होप कि इन 10 पॉइंट्स को आप यूज़ करेंगे और अपने कंपेटिटर्स की लिस्टिंग को, उनके बिजनेस को काफ़ी पीछे छोड़ देंगे। गूगल माई बिजनेस पर फोकस करिए, लेकिन गोल हमेशा अपने बिजनेस की ऑनलाइन प्रेजेंस को चमकाने पर रखिए। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari for amittiwari.net and I will see you next time. Take care.